हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने tutor talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं Relative Density, जो कि क्लास नाइन में सब्जेक्ट साइंस का चैप्टर नंबर टेन gravitation का टॉपिक है। Gravitation से रिलेटेड जितने भी टॉपिक उन सब पर वीडियो बन चुकी है, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। डेंसिटी वर्ड को पहले समझते हैं। काफ़ी बच्चों को पता भी होगा, लेकिन Relative Density को क्लियर करने के लिए हम को उस टॉपिक को भी समझना होगा। जैसे ये स्कूल बॉयज़ है तो यहाँ पर सिंगल है, जितने भी एरिया में राइट साइड पर खड़ा है, तो ये जो बॉयज़ है एक है, और इस तरफ देखें तो एक से ज़्यादा बॉयज़ खड़े हैं। तो इसका मतलब है कि जो राइट साइड पर हम कहेंगे डेंस एरिया कम है और ये ज़्यादा डेंस है, मतलब ज़्यादा घना एरिया, ज़्यादा यहाँ पर क्वांटिटी में बॉयज़ खड़े हैं, ज़्यादा है। तो उसी तरह से डेंसिटी भी हमें ये बताती है कि जितने वॉल्यूम, वॉल्यूम में अगर मास ज़्यादा है तो वो हाई डेंसिटी वाला एरिया होगा, और जहाँ पर कम है मास, जितने वॉल्यूम के साथ रिलेशन होता है वो कम डेंस है। तो हम कह सकते हैं मास पर यूनिट वॉल्यूम का मतलब होता है डेंसिटी। और डेंसिटी का फॉर्मूला लिख सकते हैं। डेंसिटी का फॉर्मूला होता है, आपको पता भी होगा, mass upon volume, mass upon volume. और इसका अगर ऐसे यूनिट की बात करें तो वो होता है केजी पर मीटर क्यूब। ये ऐसे यूनिट भी आप इस फॉर्मूले से पता लगा सकते हो। मास का कितना ऐसे यूनिट होता है, मास का ऐसे यूनिट केजी होता है, और केजी के अपॉन में क्या है, वॉल्यूम, वॉल्यूम का कितना होता है ऐसे यूनिट मीटर क्यूब। तो इस तरह से डेंसिटी का जो ऐसे यूनिट बन गया केजी पर मीटर क्यूब। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Relative Density की। Relative Density का फॉर्मूला होता है density of the substance upon density of water. कहने का मतलब, एक तो हमने डेंसिटी लेनी है किसी सब्सटेंस की और दूसरा वाटर की, और उन दोनों का जो आपस में रिलेशन होगा, उन दोनों को जब डिवाइड करेंगे जो आंसर आएगा उसे Relative Density कहते हैं। जैसे हम आयरन और वाटर की डेंसिटी चेक कर रहे हैं तो जो आयरन का ब्लॉक होगा उसका वॉल्यूम अलग से निकाल कर उसके वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे, यानी कि मास अपॉन वॉल्यूम आयरन का अलग से और वाटर का अलग से, जितना भी वाटर हम ले रहे हैं मास अपॉन वॉल्यूम, और दोनों को जब डिवाइड करेंगे दोनों के आंसर्स को, डेंसिटी ऑफ मान लो आयरन और डेंसिटी ऑफ वाटर, तो Relative Density आ जाएगी आयरन की। यहाँ पर लिखते हैं relative density of a substance. अगर हम यहाँ पर एग्जांपल से क्लियर करते हैं, मान लीजिए हम एक आयरन ब्लॉक ले लिया जो कि कबर्ड शेप में है, और दूसरी तरफ उतने ही वॉल्यूम का अगर हम वाटर ले लेते हैं और हम ये मानते हैं कि दोनों का जो वॉल्यूम है सेम है, शेप चाहे उनकी अलग हो सकती है, वॉल्यूम सेम की बात कर रहे हैं हम, वॉल्यूम सेम, ठीक है। आपने याद रखना कि वॉल्यूम दोनों का सेम है, शेप चाहे कुछ भी हो, लेकिन इनके मास में अलग-अलग है। मान लीजिए इसका मास है टेन के जी और इसका जो मास है वो है टू के जी। अगर वॉल्यूम दोनों का सेम है तो इनकी हमें डेंसिटी निकालने की आवश्यकता नहीं है। Simple mass of substance upon mass of volume, mass of substance जो कि हमने आयरन को मान लिया और मास अपॉन वाटर, दोनों को अगर हम डिवाइड करेंगे तो जो आंसर आएगा वही होगा Relative density ऑफ आयरन। ये तो आपने याद रखना केस था कि अगर दोनों का वॉल्यूम सेम है तो। वैसे अगर दो चीज़ों की हमें अलग से डेंसिटी ही गिवन है, मान लो क्वेश्चन आपको आता है डेंसिटी है किसी ऑब्जेक्ट की फोर के जी पर मीटर क्यूब, फोर के जी पर मीटर क्यूब और डेंसिटी ऑफ वाटर है टू के जी पर मीटर क्यूब, तो फॉर्मूले के according density of substance four के जी और डेंसिटी ऑफ वाटर हम फिल करेंगे टू के जी और इन दोनों को डिवाइड करेंगे। तो इस केस में आप नोटिस करोगे जो इन दोनों की ऐसे यूनिट ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे और आंसर ओनली टू आएगा जो यूनिट लेस होगा। तो आपने याद रखना इस टॉपिक में कि डेंसिटी का यूनिट तो है केजी पर मीटर पर क्यूब, लेकिन Relative density का यूनिट नहीं होता, क्योंकि उसका यूनिट, क्योंकि दोनों के डेंसिटी डेंसिटी से डिवाइड करते हैं तो डेंसिटी का यूनिट डेंसिटी के ऐसे यूनिट से कट कर जाता है और सिंपल आंसर आता है हमारा नंबर में। Thanks for watching.